हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं vivekr rana stocks channel पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ऐसे नहीं बोला था RCF को छोड़ छः रुपये के इंडियन पेनी स्टॉक में लॉटरी लगना पक्का है, राइट। हंड्रेड परसेंट स्टॉक डबल होगा। जिस प्राइस में आपको मैंने रिकमेंड किया था उस प्राइस से स्टॉक डेफिनेटली डबल होने जा रहा है और डेफिनेटली डबल होगा, ठीक है। जिन्होंने हमारा पुराना वीडियो नहीं देखा, मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ, किस पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ, डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देख के जाना और साथ में लाइक तो पक्का कर देना, क्योंकि वो हमारे लिए एक मोटिवेशन होता है कि आपके लिए ऐसे वीडियोस बनाता जाऊँ बनाता जाऊँ, राइट, जो आपको एक अच्छी return दे फ्यूचर में। अगर चाहते हो तो भाई कर दो यार, है ना। और साथ में शेयर कर दो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम में, जहां आप कर सकते हो। साथ में व्हाट्सएप में शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, राइट। और नीचे कमेंट करके सुझाव दे सकते हो वीडियो कैसा लगा। तो मैं किस पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ जो छः रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, आपने गैस तो कर लिया होगा, नहीं किया गैस तो चलो लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ और हमें स्टॉक में अब क्या करना चाहिए देख लेते हैं एक बार। दोस्तों देख सकते हो जो हमने आपको एक हफ्ते पहले वीडियो अपडेट दिया था वो ये वीडियो था, राइट। अब स्टॉक का नाम आपको बतला देता हूँ कि मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ। अगर आप इस वीडियो के अंदर क्लिक करते हो तो आपको नाम भी पता चल जाएगा। तो मैं आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको सीधा नाम की तरफ लेके चलता हूँ कि किस पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर RCF का मैं नाम ले रहा हूँ तो आपको पता है सिमिलर कैटेगरी का स्टॉक होगा, ठीक है, सेक्टर का स्टॉक होगा जो करंटली दस रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा है। तो देख लेते हैं किस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ nse में listed company Nagarjuna fertiliser and chemical limited. जी हाँ दोस्तों, ये स्टॉक आपको छः रुपये साढ़े पाँच रुपये के आसपास सजेस्ट किया था कि एक अच्छा स्टॉक मुझे लग रहा है, राइट। और ये पैसा आपका डेफिनेटली यहाँ से डबल कर सकता है, आपको आराम से दस रुपये के टारगेट दिखा सकता है। लेकिन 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 आपको मैंने उसमें उस वीडियो में अपना स्टॉप लॉस भी बताया होगा। अगर आपने वो नहीं सुना तो अब इस वीडियो को पूरा पूरा देख लो, आपको नया स्टॉप लॉस दे दूंगा, राइट। अब दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का चार्ट आपके सामने खुला हुआ है। पाँच दिन के चार्ट में आप दोस्तों देख सकते हो, मैं आपको मंथली चार्ट दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक जो है पाँच रुपये के लेवल से ही उठना स्टार्ट हुआ था और पाँच रुपये के लेवल से ऑलमोस्ट साढ़े सात रुपये तक गया था, ठीक है। साढ़े सात रुपये के बाद दोबारा नीचे लोअर सर्किट में आया, अब दोबारा से बाउंस बैक करके ऊपर जा रहा है। तो दोस्तों इसलिए मैं बोलता हूँ जो भी मैं आपको स्टॉक देता हूँ मेरे वीडियोस को ना हल्के में मत लिया करो, पूरे वीडियोस को सुनकर जाया करो। मैं हर वीडियोस में आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहता हूँ कि यार अगर जो वीडियोस मैं आपको दे रहा हूँ मैं आपको वीडियोस बनाने के लिए नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, व्यूज़ पाने के लिए नहीं दे रहा हूँ। इन स्टॉक्स में मैं खुद भी इन्वेस्टमेंट करता हूँ अपने मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए, ठीक है। ये स्टॉक मैंने पाँच रुपये पच्चीस पैसे के आसपास बाय करा हुआ है, राइट। और मेरा इसका टारगेट दस रुपये तक का है और मेरा स्टॉप लॉस इसमें निकल के आता है चार रुपये और साढ़े चार रुपये के आसपास का, ठीक है। साढ़े चार रुपये का मेरा स्टॉप लॉस है। पुराने वीडियो में आपको स्टॉप लॉस बताया होगा कि साढ़े चार रुपये का स्टॉप लॉस है।
छः रुपये के आसपास आपको बाई दिया होगा, राइट। और दस रुपये का हमारा इसमें टारगेट है, डेफिनेटली पैसा डबल होगा क्योंकि इसमें बन रहा है एक पैटर्न, ठीक है। और मैंने आपको लास्ट वीडियो में ये भी बोला था कि भाई जब घोड़ों की रेस होती है ना तो उसमें गधे भी दौड़ते हैं, तो घोड़ा कौन था? RCF आपका घोड़ा था और ये नागार्जुन फर्टिलाइज़र आपका गधा है। गधा मतलब कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी नहीं है। तो मतलब होता क्या है, जब एक बड़ा सेक्टर का स्टॉक भागता है ना, रन रन अप करता है, तो डेफिनेटली जो छोटे प्यादे होते हैं, सिपाही होते हैं, उनको पक्का फॉलो अप देते हैं। तो ये ये स्टॉक अब फॉलो अप जो रैली हुई थी RCF में उसको कैच कर रहा है, ठीक है। मेरा मानना है कि एटलीस्ट ये स्टॉक नौ से दस रुपये तक जा सकता है, क्योंकि क्योंकि नौ से दस रुपये के आसपास इसका रजिस्टेंस एरिया जो आपको अभी दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने पाँच साल का चार्ट खोला हुआ आरसी आपका नागा अर्जुना फर्टिलाइज़र का, और आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। क्या देख रहा देखने को मिल रहा है, ये मैंने आपको सामने दो हज़ार सोलह का खोला हुआ है। सोलह के आसपास आप देख सकते हो नौ रुपये साठ पैसे के आसपास का एक रजिस्टेंस एरिया था, मतलब ये सपोर्ट एरिया था। अब स्टॉक ने इसके नीचे क्लोज कर दिया, इसका मतलब अब ये दोबारा से एक रजिस्टेंस की तरह काम करेगा और ये एक यू पैटर्न बनाएगा। डेफिनेटली ये इसको टेस्ट करेगा, हंड्रेड परसेंट इसको टेस्ट करेगा, क्योंकि एक तरह का ये यू पैटर्न बना रहा है। आप बोल सकते हो यहाँ से पहले एक नौ बनी ऊपर की तरफ उल्टा, अब दोबारा से यहाँ से इन नौ बना के ये दोबारा टेस्ट करके नीचे गिर सकता है। अगर इसने इसने नौ रुपये पैंसठ पैसे और नौ रुपये के आसपास क्लोजिंग कर दी मंथली बेसिस पे, तो डेफिनेटली आपको एक बड़े टारगेट भी दिखा सकता है। लेकिन मुझे लगता है भाई ये नौ रुपये तक जाएगा, रजिस्ट्रेशन लेके दोबारा से अपनी औकात में आ जाएगा दो रुपये और तीन रुपये में। तो भाई हमको क्या करना है, हमको गेन पाना है, हमें स्विंग ट्रेडिंग करके पैसा कमाना है और निकल जाना है। हमें स्टॉक से लगाव नहीं करना है कि भैया ये तो मैंने पकड़ लिया तो सौ रुपये जाएगा, नहीं। हमें क्या करना है, हमें प्राइस एक्शन देखना है। उस समय जो प्राइस एक्शन बन रहा होगा उसके हिसाब से on the basis of price action हम तब डिसीजन लेंगे कि हमें होल्ड करना है या सेल करना है। मैं तो भाई सेल कर दूंगा नौ रुपये के, के आसपास। अब आप देख लो आपको क्या करना है, ठीक है। इसलिए बोलता हूँ वीडियोस को पूरा सुन लिया करो। बहुत सारे लोग वीडियोस को पूरा सुनते नहीं है, आधा अधूरा ज्ञान लेके चले जाते हैं, बाद में फिर कमेंट करके नीचे पूछते हैं सर क्या करे क्या करे। तो भाई कृपया करके वीडियो को पूरा सुन लिया करो। आठ नौ मिनट का वीडियो होता है, आपका ज्ञान भी बढ़ता है, साथ में आपका पैसा भी बनता है, राइट। दूसरे वीडियोज़ देखने से बढ़िया ऐसे वीडियोस देख लिया करो, ठीक है भाई। तो आपको समझ आ गया कि स्टॉक साढ़े नौ रुपये क्यों जाएगा, ठीक है। और बात करते हैं आज के स्टॉक के कामकाज की, तो कामकाज के लिए आपको लेके चलता हूँ एनएसई के डेटा की तरफ। एक सेकेंड है। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने एनएसई में डेटा खोला खोला हुआ है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा था कि इंडियन पेनी स्टॉक हो सकता है, क्यों हो सकता है दोस्तों। आप देख सकते हो स्क्रीन में सोलह मार्च की डेट है आपके सामने। आज स्टॉक पाँच परसेंट अपर सर्किट में क्लोज हुआ है। लास्ट दिन मेरे ख्याल से स्टॉक लोअर सर्किट में जा रहा था, तो लोग चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे सर नागा अर्जुना फर्टिलाइजर में क्या करना है क्या करना है। अरे मेरे भाई पुराने वीडियोस अगर देखोगे ना, बहुत क्लियर वर्डों में कहा जाता है कि भाई मेरे जो आपको मैं स्टॉक दे रहा हूँ या तो स्टॉप लॉस होगा या टारगेट देगा, ठीक है। और अभी तक तो भगवान की कृपा से स्टॉप लॉस नहीं हुआ है, ठीक है। जिस दिन हो जाएगा उस दिन हम बात करेंगे, ठीक है। और, और बात को ध्यान रखो, जो भी चीज़ मैं आपको देता हूँ वो एजुकेशन पर्पज़ से दिया जाता है, लेकिन मुझे पता है आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं होता है, इसलिए फिर भी मैं आपकी एडवाइस आपको हेल्प कर देता हूँ नीचे कमेंट करके, ठीक है। बस आप एक बात को ध्यान रख लेना, आप जो भी चीज़ बाय कर रहे हो उसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो है मनी मैनेजमेंट, ठीक है। मनी मैनेजमेंट का मतलब होता है कि आप अगर कोई ट्रेड एंट्री कर रहे हो किसी स्टॉक में तो आपका लॉस कितना है उसमें, ठीक है। अपना लॉस आपको पता होना चाहिए। मान लीजिए अगर राइट आपका लॉस अगर दस हज़ार रुपये है लेने का, ठीक है, एक ट्रेड में, तो आप दस हज़ार की जगह पाँच हज़ार रुपये लो। इसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट को कम करना, अपने रिस्क को कम करना। अगर आपको अपना लॉस कम करना है स्टॉक मार्केट में तो डेफिनेटली आप राजा हो, अदरवाइज़ तो आप फिर फंसने वाले हो बहुत बुरी तरह के इस तरीके से, ठीक है। अगर बात करते हैं आज के कामकाज की, डिलीवरी पोजीशन आप देख सकते हो दोस्तों, इसमें अपडेट क्यों नहीं हुआ यार ये, एक सेकेंड है दोस्तों, एनएससी की वेबसाइट में मेरे ख्याल से कुछ ग्लिच आ रखा है, इसका कुछ अपडेट नहीं हुआ। मैं दूसरी वेबसाइट में चेक करता हूँ अगर मुझे मिलता है तो। यहाँ दोस्तों एनएससी की डेटा में तो भाई ग्लिच आ रखा है, तो वहाँ तो हमें डेटा नहीं मिला, लेकिन मैंने बीएसई में डेटा खोल लिया है, ठीक है। दोस्तों आप देख सकते हो सोलह मार्च का डेटा है बीएसई में, ठीक है। ये आपका नागा अर्जुना फर्टिलाइजर का ही आपको दिखा दूंगा अभी ऊपर। पहले हम बात कर लेते हैं कि आज कैसे काम हुआ। दोस्तों आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट डिलीवरी उठाई गई है, almost five point two nine lakh quantity trade की गई थी और सबकी सब हंड्रेड परसेंट डिलीवरी है। तो दोस्तों अगर हंड्रेड परसेंट डिलीवरी जा रही है तो उसका मतलब कुछ ना कुछ तो होगा ना स्टॉक में, इसलिए लोग भर भर के स्टॉक को बाय कर रहे हो। मेरे ख्याल से अब शायद लोगों को मौका भी नहीं मिलेगा एंट्री करने का। अब मुझे लगता है स्टॉक अगर अपना लास्ट रजिस्टेंस तोड़ देता है, ठीक है, लास्ट रजिस्टेंस कौन सा आपको पता ही है, आपको दिखाता हूँ लास्ट रजिस्टेंस कौन सा स्टॉक का, एक सेकेंड दोस्तों ये इसका एक लास्ट रजिस्टेंस है नौ मार्च का, ठीक है, जो उसने हाई लगाया है, ठीक है। अगर ये इस बार इसको तोड़ देता है, ठीक है, सात रुपये अड़सठ पैसे। और दोस्तों एक बात को ध्यान रख लेना, अगर ये इस बार इस रजिस्टेंस को नहीं तोड़ पाता तो घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये इसको सेकंड टाइम टेस्ट करके दोबारा नीचे आ सकता है। क्या बोल रहा हूँ, सेकंड टाइम टेस्ट करके दोबारा नीचे आ सकता है, तो घबराना नहीं है, ठीक है। अगर मौका मिलेगा आपको तो साढ़े पाँच रुपये के बाद दोबारा एंट्री कर लेना। जो स्टॉप लॉस मुझे मैंने आपको बोला है उसको मेंटेन करके आप दस रुपये के टारगेट के लिए और नौ रुपये तीस पैसे के टारगेट के लिए इसमें बैठ सकते हो, ठीक है भाई। दोबारा बोल देता हूँ, अगर दोबारा से स्टॉक अपना रजिस्टेंस टेस्ट करने ऊपर जाता है सात रुपये साठ पैसे के आसपास, अगर उसको टेस्ट करने के बाद नीचे आ जाता है तो घबराना नहीं है। जो स्टॉप लॉस बोला है उसको लगाओ और जो टारगेट बोला है उसके लिए वेट करो, कम से कम एक से दो महीना लग सकता है, ठीक है भाई। तो डेफिनेटली स्टॉक को आप में रख सकते हो, जैसा बोला गया था भाई, ये नागार्जुना फर्टिलाइजर आपका पैसा डबल करेगा मेरे हिसाब से, डेफिनेटली पैसा डबल कर सकता है, लेकिन आपको हमेशा अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना होता है, ठीक है भाई। तो ये था आपका Indian penny stock below five rupee. चलो मिलता हूँ आपको अपने next video, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.